Hello friends, welcome to Alpana's cooking style. आज हम बना रहे हैं gobi Matar k sabji. ये कॉमन सब्जी है, हर कोई बना लेता है, पर इस तरीके से बनाएंगे तो इसका टेस्ट होगा बहुत ही ज़्यादा। तो आइए बनाना शुरू करते हैं। मैंने यहाँ पे दो प्याज, दो टमाटर, कुछ लहसुन की कलियाँ, तीन हरी मिर्ची और थोड़ा सा धनिया पत्ता, ये सारे चीज़ को काट के हम थोड़ा से भून लेते हैं। कढ़ाई गर्म हो गया, हम डाल देते हैं दो चम्मच तेल और तेल गर्म होने से डाल देंगे कुछ खड़े मसाला और काटी हुई प्याज। प्याज हल्का से कलर चेंज हो गया, आप डाल देते हैं इसमें लहसुन और हरी मिर्ची, ये भी थोड़ा से भून लेते हैं। आप डाल देंगे इसमें काटी हुई टमाटर। ये टमाटर डाल के और भी थोड़ा सा मिला लेते हैं और डालेंगे एक टीस्पून नमक। ये सारे चीज़ मिला के हम इसे थोड़ा सा सॉफ्ट होने देंगे। ये देखिए, ये सारे चीज़ सॉफ्ट हो गया। अब हम इसे उतार लेते हैं और ठंडा होने के बाद इसे हम पीस लेंगे। कढ़ाई में पानी डाल दिया और पानी गर्म होने के बाद इसमें डाल देते हैं थोड़ी सी नमक और हाफ टी स्पून विनेगर और इसमें हम गोभी डाल के थोड़ा सा उबालेंगे। विनेगर डालने से क्या होता है, गोभी जब हम फ्राई करेंगे या सब्जी बनाएंगे बिल्कुल नहीं टूटेगा। बहुत ज़्यादा नहीं उबालना है, हल्का से सॉफ्ट हो जाए उसके बाद हम इसे छान के निकाल लेंगे। इसी पानी में डाल देंगे मटर। मटर को भी हम हल्का उबाल के निकाल लेंगे। ये जो गोभी हमने हल्का से बॉईल किया था, इसमें थोड़ी से नमक और थोड़ी से हल्दी डाल के अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और मिक्स करके इसे हम दस मिनट के लिए रख देंगे ताकि इसका अंदर प्रॉपर नमक और हल्दी घुस जाए। दस मिनट हो गया, अब गोभी को फ्राई करेंगे। उसी कढ़ाई ले लिया जिसमें हमने प्याज की मसाला बनाया था। कढ़ाई में थोड़ी सी तेल डाल दिया। आप गोभी डाल के लो टू मीडियम फ्लेम में फ्राई करेंगे। ध्यान रखना गोभी को ज़्यादा फ्राई नहीं करना। जब ऊपर हल्का ब्राउन दिखने लगे तो अभी गोभी को उतार लेना है। अब कढ़ाई में दो टेबलस्पून घी डाल दिया।
और घी थोड़ा से पिघलने के बाद डाल देंगे जीरा और एक टीस्पून काश्मीरी लाल मिर्च, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर और एक टीस्पून धनिया पाउडर। ये डाल के इसे हल्का से भून लेंगे और इसमें डाल देंगे आप जो मसाला हमने फ्राई करके पीस लिया था वो पिसी हुई मसाला, और डाल के अच्छी तरह मिक्स करते हुए इसे भुनेंगे। गैस को स्लो करके सारे मसाला को मिक्स करते हुए फ्राई कर लेंगे। आप डाल देंगे एक टीस्पून अदरक की पेस्ट जो हमने पहले नहीं डाला था, और थोड़ी से लाल मिर्च पाउडर, और इसे कंटिन्यू मिलाते हुए फ्राई करेंगे। मसाला जल ना जाए इसलिए हमें इसमें थोड़ी सी पानी डालना है। तो हमने जो मिक्सी में मसाला को पीसा था उसी मिक्सी को धो के हम थोड़ा से इसमें पानी डाल देंगे और तब तक फ्राई करेंगे जब तक मसाला के ऊपर तेल ना आ जाए। देखिए मसाला के ऊपर तेल दिख रहा है, ये मसाला फ्राई हो चुका है, अच्छी खुशबू भी आने लगा। अब इसमें डाल देंगे फ्राई किया हुआ गोभी और मटर, और ये डाल के अच्छे से मसाला के साथ मिक्स कर लेंगे। ये मसाला के साथ गोभी और मटर अच्छी तरह मिक्स हो गया। अब इसमें डाल देंगे पानी। हम एकदम ये सब्जी सूखा नहीं बनाना है, थोड़े से रसेदार, थोड़ा से जूस वाला बनाना है, इसलिए उसी हिसाब से हम इसमें पानी डालेंगे और इसे ढककर कुक होने देंगे स्लो टू मीडियम फ्लेम में पाँच मिनट। पाँच मिनट बाद ढक्कन निकाल के नमक को थोड़ा से चेक कर लेते हैं। मुझे और क्वार्टर स्पून नमक डालना है। नमक हमेशा आप अपना पसंद के हिसाब से डालें। नमक डाल के अच्छी तरह मिला के और हम दो मिनट के लिए फिर ढक देते हैं। ढक्कन निकाल दिया। देखिए जूस पहले से भी बहुत कम हो गया। और गोभी और मटर को थोड़ा चेक कर लेते हैं, ये भी गल चुका है। ये सब्जी अभी लास्ट मोमेंट पे है, तो इसमें डाल देता है अभी एक टीस्पून गरम मसाला और हाफ टी स्पून कसूरी मेथी। ये दोनों लास्ट में डालने से क्या होता है, इसका फ्लेवर बहुत ही बढ़िया रहता है। तो ये मसाला डाल के और एक बार मिला लेते हैं। बन गया gobi matar ki sabji। इसका ऊपर फाइनली डाल देते हैं चॉप किया हुआ थोड़ी सी धनिया पत्ता। इसी तरह gobi matar ki sabji बनाएंगे तो आपको बार-बार खाने का मन करेगा। मेरे ये रेसिपी अच्छा लगे तो मेरी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक शेयर एंड कमेंट कीजिए। फिर मिलेंगे और एक रेसिपी के साथ। आप सब खुश रहिए। Bye, take care.